Good morning friends, मैं dr v k mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. जहाँ तक gall BLADDER का कैंसर का सवाल है, जो northern part of the India है, particularly Uttar Pradesh, gall bladder cancer is quite common and quite I mean prevalent. तो gall BLADDER का जो कैंसर है उसके TREATMENT के जनरल आउटलाइन के बारे में आज मैं बात करूँगा। Now look at the gall bladder cancer in its treatment. जो TREATMENT है वो तीन चीजों पर डिपेंडेंट है। नंबर वन कि जो स्टेज है वो gall BLADDER cancer की कौन सी है। नाउ आपकी ओवरऑल हेल्थ या पेशेंट की ओवरऑल हेल्थ कैसी है। इन पेशेंट का कहीं कोई TREATMENT प्रेफरेंस तो नहीं है कि मुझे यही TREATMENT कराना है, ये TREATMENT नहीं कराना है। बट द इनिशियल गोल हमेशा TREATMENT का है कि किसी तरह GALL BLADDER का जो कैंसर है विथ GALL BLADDER रिमूव करके अलग कर दिया जाए। अगर वो नहीं पॉसिबल है तो जो दूसरी थेरेपीज होती हैं उनको हमें यूटिलाइज करने की जरूरत पड़ती है ताकि ये जो बीमारी है या जो कैंसर है दूसरी जगह स्प्रेड ना हो और आपकी जो लाइफ है वो कंफर्टेबल हो जाए। जहाँ तक TREATMENT का सवाल है वो तीन ही कैटेगरी में आएगा। नंबर वन, अगर अर्ली स्टेज का कैंसर है तो द बेस्ट इज कि सर्जरी हो एंड पूरी की पूरी चीज को निकाल के अलग कर दिया जाए। जो थोड़ा सा लेट स्टेज कैंसर होता है उसमें भी जो सर्जिकल ऑप्शन है वो हमेशा प्रेफरेबल ऑप्शन है कि उससे जो ट्यूमर है उसको निकाल के अलग किया जाए। नंबर तीन पर आता है कि अगर बाइल डक्ट ब्लॉक हो गई है GALL BLADDER cancer के चलते, जिसके चलते जॉन्डिस डेवलप हो गई है, इन पूरी बॉडी में बहुत सारी खुजली आ गई है, तो वास्तव में इस जो ब्लॉक हुई बाइल डक्ट है इसको ओपन कैसे किया जाए, that is the third problem जो हमें एड्रेस करने की जरूरत पड़ती है। नाउ अगर जो GALL BLADDER का कैंसर है वो स्टेज वन एंड स्टेज टू है, दैट मींस कि GALL BLADDER के अंदर की सरफेस में है या उसकी दीवार तक लिमिटेड है और बाहर कहीं नहीं फैला हुआ है, तो आपको कुछ नहीं करना है, अपने सर्जन को कंटेक्ट करना है, सर्जन को दिखाना है और जिसे स्टैंडर्ड कोलिसिस्टेक्टमी कहते हैं या स्टैंडर्ड जो GALL BLADDER का ऑपरेशन कहते हैं, इसको करा के GALL BLADDER को निकलवा के अलग कर देना है। साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि अगर स्टेज वन में है या स्टेज टू में है, इन आपका GALL BLADDER का ऑपरेशन करके GALL BLADDER निकाल के अलग कर दिया जाए तो बीमारी वास्तव में बाहर हो जाती है। अगर ये स्टेज टू है या स्टेज थ्री है एंड ऐसा लगता है कि सिंपल कोलिसिस्टेक्टमी या सामान्य कोलिसिस्टेक्टमी से काम नहीं चलेगा, तो कभी रेडिकल कोलिसिस्टेक्टमी की जरूरत पड़ती है। अगर GALL BLADDER का जो कैंसर है वो GALL BLADDER की दीवार के बाहर चला गया है, आसपास के लिवर में भी थोड़ा सा इन्फिल्ट्रेशन है, आसपास के लिम्फ नोड में भी थोड़ा सा इन्फिल्ट्रेशन है, तो रेडिकल कोलिसिस्टेक्टमी की जरूरत पड़ती है, जिसमें GALL BLADDER के अलावा जो आसपास का एरिया है, इन द सेंस कि थोड़ा सा एरिया लिवर का प्लस जो लिम्फ नोड्स हैं उनको भी निकाल के अलग किया जाता है। इसकी जरूरत पड़ती है हमें स्टेज थ्री में, इन थोड़े बहुत कुछ पेशेंट्स होते हैं स्टेज टू में। नाउ इसके अलावा there are certain additional therapies. ये हो सकता है कि आपको ऑपरेशन हो ऑपरेशन होने के बाद जो gall BLADDER निकाला गया उसकी हिस्टोपैथोलॉजी एग्जामिनेशन हो, और उसके बाद ये निर्णय लिया जा सकता है कि आपको ऑपरेशन के अलावा कीमोथेरेपी या रेडियोथेरेपी की जरूरत है, या शायद कीमोथेरेपी की जरूरत है, शायद रेडियोथेरेपी की जरूरत है, या दोनों की जरूरत है। ये इस पर डिपेंडेंट है कि आपकी जो हिस्टोपैथोलॉजी है वो क्या कहती है। तो सर्जरी की जरूरत पड़ेगी, इसके अलावा रेडियोथेरेपी या कीमोथेरेपी की जरूरत भी पड़ सकती है। नाउ अगर लेट स्टेज का gall BLADDER कैंसर है तो TREATMENT क्या किया जाएगा, वो उस पर डिपेंडेंट है कि अगर लेट स्टेज का है इसका मतलब सर्जिकल ऑप्शन नहीं है। अगर सर्जिकल ऑप्शन नहीं है तो एक ऑप्शन है कि कीमोथेरेपी दी जाएगी। जो कीमोथेरेपी है वास्तव में इंजेक्शंस के रूप में होती हैं, ये कुछ मेडिसिन्स होती हैं जो कैंसर की कोशिकाओं को मारने की ताकत रखती हैं। जब कीमोथेरेपी चालू होती है तो वास्तव में जो कैंसर की सेल्स हैं इनकी ग्रोथ बंद हो जाती है, इन वो वास्तव में किल होने लगती हैं, इन जो ग्रोथ है वो सप्रेस हो जाती है। तो कीमोथेरेपी इज वन ऑप्शन जो आपको को ऑप्ट करने की जरूरत है। द सेकेंड वन इज कि कभी-कभार gall BLADDER के कैंसर, कैंसर के लिए हम एक्सटर्नल बीम रेडिएशन का यूटिलाइजेशन करते हैं, जैसा कि आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है। तो इन दोनों में से आपको किसकी जरूरत है ये आपके डॉक्टर ही डिसाइड कर पाते हैं। जहां तक gall BLADDER का कैंसर का सवाल है, इसका जो TREATMENT है ये बहुत इवॉल्विंग फील्ड है, ये बहुत इमर्जिंग फील्ड है। इन लगातार रिसर्च के चलते इसमें डेवलपमेंट होते चले जा रहे हैं। इसलिए आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए कि क्या कोई नए ऐसा TREATMENT मोडेलिटी है जो gall BLADDER के कैंसर के लिए डेवलप हुई है जो मैं यूटिलाइज कर सकता हूं या कर सकती हूं। Now the next one is कि अगर gall BLADDER के कैंसर के चलते जो बाइल डक्ट है या पित्ती की नली ब्लॉक हो गई है, अगर वो ब्लॉक हो गई है तो जो बाइल का फ्लो है वो बंद हो जाएगा, और बाइल का फ्लो बंद हो जाएगा तो पीलिया हो जाएगा, इन पूरे शरीर में खुजली हो जाएगी। अगर बाइल डक्ट को हमें खोलना है या कि जो ना ये जो जॉन्डिस है उसको क्लियर करना है तो हमारे पास में बहुत सारे ऑप्शन हैं। नंबर वन इज कि हम ईआरसीपी कर सकते हैं, जिसे कहते हैं एंड्रो, आई मीन एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोलेंजियोपेनक्रियाटिकोग्राफी, और ईआरसीपी करके इसके अंदर एक स्टेंट या ट्यूब लगाई जा सकती है। जो ट्यूब्स होती हैं वो दो तरह की होती हैं। Number one is the metal stent, जो एक बार अगर डाला जाता है तो ये लगभग परमानेंटली थ्रू आउट लाइफ पड़ा रहता है एंड ये पित्ती की नली को खोल के रखता है। In the second one is the plastic stent. The problem is कि जो प्लास्टिक स्टेंट है वो भी खोल के रखते हैं, लेकिन प्लास्टिक स्टेंट का बीच बीच में ब्लॉक होने का हमेशा खतरा रहता है। तो इसलिए ईआरसीपी करके मेटल स्टेंट जो प्लेसमेंट है is always the first choice. The second one is कि हम यहां से एक नीडल के द्वारा वायर डाल के यहां से ट्यूब लगा सकते हैं, इसे कहते हैं परक्यूटेनियस ट्रांसहेपेटिक कोलेंजियोपेनक्रियाटिकोग्राफी, और इसके चलते वास्तव में हम आपका बिलियरी ड्रेनेज कर सकते हैं। It is known as PTBD, that is percutaneous transhepatic biliary drainage. तो इस तरह की ट्यूब बाहर से लगाई जा सकती है जो यहां से बाइल को ड्रेन करेगी एंड धीरे-धीरे जॉन्डिस आपकी खत्म हो जाएगी। द नेक्स्ट वन जो एक इमर्जिंग मोडेलिटी है बट इट इज एस्टेब्लिश्ड कि जो एंडोस्कोपिक अल्ट्रासाउंड है, जो एंडोस्कोपिक अल्ट्रासाउंड है उसके जरिए से जो स्टमक है या खाने की थैली से एक ट्यूब पास के, आई मीन एक नीडल पास करके एक ट्यूब लगाई जा सकती है लिवर और खाने की थैली के बीच में, इसे कहते हैं हेपेटोगैस्ट्रोस्टमी। अगर हेपेटोगैस्ट्रोस्टमी होगी तो जॉन्डिस को कम होने में डेफिनेटली मदद मिलेगी। तो बिलियरी ड्रेनेज का जहां तक सवाल है, ये बहुत सारी मोडेलिटीज हैं जो ऑप्ट की जा सकती हैं। इसके अलावा अगर ऐसा लगता है कि ये जो मोडेलिटीज हैं नहीं काम कर रही हैं तो सर्जिकल ड्रेनेज किया जा सकता है, इसे कहते हैं बिलियरी बाईपास। एक सेगमेंट थ्री बाईपास सर्जरी है जो की जा सकती है, जिससे कि इंटेस्टिन के कुछ पोर्शन को लिवर से जोड़ा जा सकता है, जैसा कि आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है। अगर लिवर के इस पोर्शन को इंटेस्टिन से जोड़ दिया जाता है तो जॉन्डिस धीरे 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 नीचे आ जाती है, और एक बार जॉन्डिस नीचे की तरफ आई तो वास्तव में जो दूसरे ऑप्शंस हैं TREATMENT के वो ओपन अप हो जाते हैं, चाहे वो कीमोथेरेपी हो, रेडियोथेरेपी हो, और वो जो ऑप्शन है वो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। जब भी इस तरह की प्रॉब्लम होती है कि gall bladder cancer क्वेश्चन में आ जाता है, तो मेरा ऐसा मानना है कि आपको अपने डॉक्टर से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो जरूर पूछने चाहिए एंड क्लैरिफाई कराने चाहिए। आपको डॉक्टर से पूछना चाहिए कि अगर मुझे कैंसर है तो इसकी स्टेज क्या है। आपको पूछना चाहिए कि जो कैंसर सस्पेक्टेड है, क्या पैथोलॉजी की रिपोर्ट, चाहे वो बायोप्सी हो, एफएनएसी हो, क्या उसमें कंफर्म हुई, और कंफर्म हुई तो किस तरह का कैंसर आया। यह भी बात सही है कि यह भी पूछना चाहिए कि gall BLADDER में अगर कैंसर डेवलप हो रहा है तो किसी और टेस्ट की जरूरत तो नहीं है इस चीज को जानने के लिए कि यह कहां तक फैल गया है। जहां तक gall BLADDER का कैंसर है, आपको डॉक्टर से बात करके gall BLADDER cancer के जो अलग-अलग TREATMENT हैं उनके ऑप्शंस के बारे में डिस्कस करने की जरूरत है, इसके जो रिस्क बेनिफिट्स हैं उसके बारे में डिस्कस करने की जरूरत है। इन आपको डॉक्टर से बात करने की जरूरत है कि क्या डॉक्टर के व्यू पॉइंट में is there any specific treatment जो आपकी डिजीज के स्टेज, स्टेज के हिसाब से आपके लिए उपयुक्त होगा। तो जहां तक gall BLADDER cancer का सवाल है, इसमें बहुत सारी चीजें काम करती हैं। देखिए, अगर स्टेज वन एंड टू है तो surgery is the best option. अगर ये स्टेज थ्री में चला जाता है या इस स्टेज में गया जहां के ये ऑपरेबल नहीं रह जाता है, तो फिर chemotherapy, radiotherapy, these are the options जो एक्सप्लोर करने की जरूरत पड़ती है। लेकिन gall BLADDER cancer में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम खड़ी होती है दैट इज जॉन्डिस। जो जॉन्डिस है वो बाइल डक्ट के ब्लॉक होने के चलते आती है, और एक बार जॉन्डिस हुई तो पूरे शरीर में खुजली होने लगती है। तो जब तक जॉन्डिस को रिलीव करने के लिए इंतजाम नहीं किया जाएगा, gall BLADDER का जो कैंसर है उसका जो TREATMENT है उसको इनिशिएट करना हमेशा डिफिकल्ट हो जाता है। और इसको वास्तव में जॉन्डिस को नीचे करने के लिए हमें जो बाइल डक्ट है जो ब्लॉक हो गई है उसको वास्तव में अंदर से खोलने की जरूरत पड़ती है। And the best option is always कि endoscope retrograde I mean cholangiography या ईआरसीपी के जरिए से इसमें एक मेटल स्टेंट या प्लास्टिक स्टेंट प्लेस किया जाए। अगर आप समझते हैं कि gall BLADDER cancer के TREATMENT के डिफरेंट एस्पेक्ट्स को समझने में यह वीडियो आपको हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.